नमस्कार मैं हुमेगा सिंग और आप सभी का स्वागत है SPN 9 News में अभी की सबसे बड़ी खबर महराश्ट्र से निकल कर आ रही है दरसल महराश्ट्र में जारी सियासी घमसान अभी थमा नहीं है इसी कड़ी में उदव ठाकरे खेमे ने फिर सुप्रीम कोट कार रुख किया है उदव गुठ ने एकनात शिंदे गुठ को सरकार बनाने के राजपाल भगत सिंग कोशियारी के नियोते को चुनौती दी है साथी 3 जुलाई को वे विधान सभा की कारवाई को भी चुनौती दे दी गई है इसी दिन एक नए स्पीकर का चुना हुआ था और 4 जुलाई को फ्लोर टेस्ट हुआ था आपको बता दे कि सुप्रीम कोट में ठाकर सरकार ने तरक दिया है कि जिन 16 विधायकों के खिलाफ आयोगिता की कारवाई पेंडिंग थी ऐसे में वे विधान सभा की कारवाई में भागन नहीं ले सकते थे लेकिन ठाकरे खेमे ने राजपाल भगत सिंग कोशियारी के एकनाथ शिंदे को सरकार बनाने के लिए निवता देने के निर्नय को सुप्रीम कोट में अवच्चुनौती दे दी है वहीं गौर हो की एकनाथ शिंदे ने 30 जून को महराश्च के सीम और दिवेंद्र फंडविस ने डिप्टी सीम की शपत ली थी शिंदे की बगावत के बाद उदव ठाकरे को सीम पज से स्तीफा देना पड़ा था और और महाविकास अगहारी सरकार गिर गई थी इससे पहले उदव खेमे की याचिका पर बुदवार को सुनवाई हुई थी तब ठाकरे गुठ ने राजपाल के राजनीति होने का आरोप लगाया था और अब देखने को मिल रहा है कि दूसरी तरफ उदव ठाकरे को लगतार जटके लग रहे हैं और यहाँ पर फिर से जिस तरह से सुप्रीम कोट का दरवाजा खटखटाया गया है इसके बाद क्या फैसला जो है उदव ठाकरे के हक में सुनाया जाएगा इस पर सब की नजर है आज के लिए बस इतना ही आगे की खबरों के लिए देख तरी SPN 9 News धन्यवाद